नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
ई पास के नियमों में संशोधन। झारखंड में 16 से 27 मई तक लागू किए गए स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह के नियमों में कुछ बदलाव किए गए हैं। बता दें, परिवहन विभाग की ओर से जारी इस आदेश में पहले के नियमों में संशोधन करते हुए शव यात्रा में शामिल होने तथा चिकित्सा उद्देश्य से बाहर निकलने वालों को ई पास से छूट दी गई। आदेश के मुताबिक शव यात्रा में होने, चिकित्सा उद्देश्यों तथा इससे संबंधित कार्यों जैसे चिकित्सकीय जांच, शारीरिक जांच के लिए, वैक्सीनेशन के लिए, मरीजों को हॉस्पिटल आने जाने के लिए ई पास की जरूरी नहीं होगी। वहीं इसके अलावा अनुमति प्राप्त सामग्रियों को खरीदने के लिए तीन घंटे की वैधता वाला ई पास बना सकते हैं। ई पास के साथ इन दस्तावेजों का साथ होना जरूरी। कम समय में ज़्यादा लोगों को ई पास मिले, इसको लेकर परिवहन विभाग ई पास पोर्टल में बदलाव किया है, लेकिन पोर्टल में वेरिफिकेशन का ऑप्शन ही नहीं है। अगर आप अपने मोबाइल नंबर से रजिस्ट्रेशन कराते हैं तो आपके पास ओटीपी नहीं आएगा, यानी आपके मोबाइल नंबर के वेरिफिकेशन के बिना ही आपका रजिस्ट्रेशन पोर्टल पर हो जाएगा। बता दें, इस बाबत पूछे जाने पर विभागीय अधिकारी बताते हैं कि पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन में जो मोबाइल नंबर व पहचान पत्र जैसे Aadhaar card, driving licence, PAN number या वोटर आईडी में से कोई भी एक दस्तावेज डालते हैं, वह उस दस्तावेज की ओरिजिनल कॉपी और वह मोबाइल नंबर सफ़र में अपने साथ होना चाहिए। ऐसा नहीं होने पर केस करने का प्रावधान है। झारखंड मौसम विभाग के अनुसार अरब सागर में उठे तूफान तौकते का आंशिक असर झारखंड पर भी पड़ सकता है। बता दें, इस तूफान की वजह से 19 मई तक राज्य में बादल छाए रह सकते हैं। वहीं प्री मानसून गतिविधियों के कारण कहीं कहीं गर्जन के साथ हल्की बारिश भी हो सकती है। मौसम विभाग के अनुसार 20 मई तक राज्य में कहीं कहीं गरज, वज्रपात और हल्की बारिश का अनुमान है। किसानों को मिलेगा धान का पैसा, 200 करोड़ मंजूर। किसानों को धान का पैसा उपलब्ध कराने के लिए खाद्य आपूर्ति विभाग ने पहल की है। मुख्यमंत्री व विभागीय मंत्री की सहमति के बाद राज्य खाद्य निगम के विभिन्न मदों से 200 करोड़ रुपए की व्यवस्था की गई है। बता दें, यह सब कुछ कोरोना महामारी को देखते हुए किया गया है। किसानों की आर्थिक समस्या के मद्देनजर धान की राशि उपलब्ध कराने का निर्णय लिया गया है। फिलहाल 200 करोड़ में से एक सौ अंठावन करोड़ रुपए सारे जिले को भेज दिए गए हैं। सीबीएसई बारहवीं बोर्ड परीक्षा नहीं होगी रद्द। सीबीएसई बारहवीं कक्षा के छात्रों के लिए अहम दिन रहा। हालांकि केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने अभी तक आधिकारिक तौर पर इसका ऐलान नहीं किया है, लेकिन माना जा रहा है कि सीबीएसई बारहवीं बोर्ड परीक्षा 2021 रद्द नहीं होगी। सोमवार 27 मई को देश भर में कोरोना वायरस संक्रमण से बिगड़ रहे हालातों के बीच केंद्रीय शिक्षा मंत्री डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक ने सभी राज्यों के शिक्षा सचिवों के साथ कोरोना संक्रमण के हालात जानने के लिए वर्चुअल मीटिंग की। इस बैठक में राज्यों से मिले फीडबैक के आधार पर शिक्षा मंत्रालय सीबीएसई बारहवीं बोर्ड परीक्षा पर अंतिम निर्णय लेंगे। बता दें, सीबीएसई सूत्रों का कहना है कि कोरोना की दूसरी लहर थमती दिख रही है, ऐसे में बारहवीं बोर्ड परीक्षा रद्द नहीं होगी।
वैक्सीनेशन नहीं कराने वाले पुलिसकर्मियों पर होगी कार्रवाई। झारखंड में वैक्सीनेशन नहीं करवाने वाले पुलिसकर्मियों पर अनुशासनात्मक कार्रवाई की जाएगी। बता दें, झारखंड पुलिस मुख्यालय में वैक्सीनेशन नहीं करवाने वाले पुलिसकर्मियों को लेकर खेद जताया है। राज्य पुलिस मुख्यालय द्वारा सभी जिलों के एसपी को निर्देशित किया गया है कि वे सभी थानों, ओपी प्रभारी को निर्देशित करें कि अपने अधीन तैनात पुलिसकर्मियों को वैक्सीन लगवाएँ। वैक्सीन का उत्पादन करने वालों को टोकन रेट पर जमीन देगी हेमंत सरकार। मुख्यमंत्री hemant Soren ने कहा है कि राज्य में कोरोना वैक्सीन उत्पादन के लिए उद्योग स्थापित करने वाले कोई व्यक्ति या समूह को राज्य सरकार हर प्रकार से सहयोग करेगी। इस उद्योग के लिए टोकन रेट पर जमीन देने का काम राज्य सरकार करेगी। उन्होंने यह बात हजारीबाग सांसद जयंत सिन्हा के एक प्रस्ताव पर कही। जिले से लेकर पंचायत तक हेल्थ सर्किट। मुख्यमंत्री hemant Soren ने कहा है कि सरकार सभी जिले, प्रखंड से लेकर पंचायतों तक स्वास्थ्य सर्किट तैयार करने पर काम कर रही है। इससे हम भविष्य में स्वास्थ्य के क्षेत्र में बेहतर स्थिति में खड़े होंगे। ग्रामीण क्षेत्रों में जांच से लेकर उपचार की अच्छी व्यवस्था होगी। साथ ही सभी प्रखंड में दो दो ऑक्सीजन सपोर्टेड एम्बुलेंस उपलब्ध कराने का निर्णय लिया गया है। ई पास के लिए नहीं चलेगा बहाना, सख्ती से होगी जांच। E pass server e pass Jharkhand dot N I C dot in ने सही तरीके से काम करना शुरू कर दिया है और इसके बाद पास बनाने की कठिनाई से संबंधित बहाना नहीं चलेगा। माना जा रहा है कि मंगलवार से सड़कों पर निकलने वाले लोगों की जांच में तेजी लाई जाएगी और अकारण घूमने वालों के साथ सख्ती भी बरती जाएगी। सरकार ने पहले ही बड़े उद्योगों के कर्मियों को ऑफिस आने जाने के लिए पास की अनिवार्यता से छूट दी थी, लेकिन मंगलवार से ऐसे कर्मियों के पास की भी जांच की जाएगी। हालांकि स्वास्थ्य कार्यों से निकलने वालों लोगों को कोई परेशानी नहीं होगी। झारखंड में 2507 नए केस मिले हैं। झारखंड में 60 मरीज की मौत हुई है। झारखंड में कुल मौत की संख्या पैंतालीस सौ उनचालीस है। वहीं झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या तैंतीस हज़ार पाँच सौ चौबीस है। भारत में दो लाख बासठ हज़ार आठ सौ इक्यानवे नए केस मिले हैं। भारत में कुल मौत की संख्या दो लाख अठहत्तर हज़ार सात सौ इक्यावन है। भारत में चार लाख बाईस हज़ार दो सौ सत्तावन मरीज स्वस्थ हुए हैं। वहीं झारखंड में भी चौवन सौ तिरसठ मरीज स्वस्थ हुए हैं। झारखंड में 2507 नए केस मिले हैं, जो बोकारो से एक सौ सैंतीस, चतरा 20, देवघर छिहत्तर, धनबाद एक सौ इक्यावन, dumka 13, पूर्वी सिंहभूम तीन सौ बानवे, गढ़वा निन्यानवे, गिरिडीह पचासी, गोड्डा बत्तीस, गुमला एक सौ बयासी, हजारीबाग दो सौ पंद्रह, जामताड़ा तैंतीस, खूंटी चौरानवे, कोडरमा तिहत्तर, लातेहार पचपन, लोहरदगा इकतालीस, पाकुड़ चार, पलामू एक सौ सत्ताईस, रामगढ़ एक सौ उन्नीस, रांची दो सौ बानवे, साहिबगंज इक्कीस, सरायकेला बावन, सिमडेगा बयासी, पश्चिमी सिंहभूम से एक सौ बारह मरीज मिले हैं।
झारखंड में चौवन सौ तिरसठ मरीज स्वस्थ हुए हैं, जो बोकारो से 410, चतरा से जीरो, देवघर अठासी, धनबाद अठासी, दुमका तिहत्तर, पूर्वी सिंहभूम छः सौ उनतीस, गढ़वा तेईस, गिरिडीह दो सौ चौबीस, गोड्डा एक सौ छब्बीस, गुमला एक सौ उनसठ, हजारीबाग चार सौ ग्यारह, जामताड़ा एक सौ अठारह, खूंटी एक सौ पंद्रह, कोडरमा एक सौ तैंतीस, लातेहार एक सौ सड़सठ, लोहरदगा एक सौ पाँच, पाकुड़ बयालीस, पलामू एक सौ संतानवे, रामगढ़ दो सौ छियासी, रांची सोलह सौ सत्रह, साहिबगंज पैंतालीस, सरायकेला पंचानवे, सिमडेगा एक सौ नौ, पश्चिमी सिंहभूम से दो सौ तीन मरीज स्वस्थ हुए हैं। ग्रामीण क्षेत्रों में स्वास्थ्य व्यवस्था मजबूत करना हेमंत सरकार का लक्ष्य। झारखंड सीएम hemant Soren ने सोमवार को अपने आवासीय कार्यालय से रामगढ़ जिला स्थित मांडू प्रखंड के डीएवी स्कूल घांटो टाड़ में बने ऑक्सीजन युक्त अस्सी बेड वाले कोविड केयर सेंटर का ऑनलाइन उद्घाटन किया। इस दौरान ग्रामीण क्षेत्रों में स्वास्थ्य व्यवस्था मजबूत करने की प्राथमिकता गिनाई। झारखंड के सभी प्रखंडों में दो दो एंबुलेंस उपलब्ध कराए जाने की योजना। राज्य सरकार सभी जिले, प्रखंड तथा पंचायतों में स्वास्थ्य व्यवस्थाओं को मजबूत बनाने के लिए कार्य योजना तैयार कर रही है। बता दें, ग्रामीण क्षेत्रों में स्वास्थ्य सर्किट बनाए जाने पर विचार किया जा रहा है, जिससे स्थिति बेहतर हो सकेगी। सभी प्रखंडों में दो दो एंबुलेंस उपलब्ध कराए जाने की योजना है। उन्होंने कहा कि सभी जिलों में मेडिकल ऑक्सीजन की पर्याप्त उपलब्धता के लिए ऑक्सीजन बैंक बनाए जा रहे हैं। कांग्रेस नेता ने ई पास का किया विरोध। झारखंड में ई पास बनवाने की प्रक्रिया में हो रही देरी को लेकर कांग्रेस नेताओं ने भी आवाज उठानी शुरू कर दी है। बता दें, पार्टी के कार्यकारी अध्यक्ष और जामताड़ा विधायक डॉक्टर इरफान अंसारी ने ई पास पर लिए गए फैसले को जनविरोधी करार दिया है। उन्होंने इसे तत्काल रोकने की मांग की है। वहीं प्रवक्ता कुमार राजा ने भी आम लोगों को हो रही परेशानी के मद्देनजर नियमों में बदलाव की सिफारिश की है। हालांकि कांग्रेस का एक बड़ा वर्ग मुख्यमंत्री hemant Soren के साथ है। सीसीएल ने झारखंड के आठ जिलों को दिया दस करोड़। सीसीएल यानी सेंट्रल कोलफील्ड लिमिटेड ने अपने सीएसआर प्रोग्राम के तहत कोरोना मरीजों के बेहतर इलाज के लिए झारखंड के आठ जिलों के साथ एक एमओयू पर हस्ताक्षर किया है। इसके तहत आठ जिलों में कंपनी के द्वारा दस करोड़ रुपए खर्च किया जाएगा। इसमें से छः करोड़ पच्चीस लाख रुपए कंपनी ने आठों जिलों को आवंटित कर दिए हैं। सरकारी स्कूलों के बच्चों को नहीं मिलेगी गर्मी की छुट्टी। सरकारी स्कूलों में पढ़ रहे बच्चों को गर्मी की छुट्टी नहीं मिलेगी। बता दें, ग्रीष्मावकाश में भी उनकी ऑनलाइन पढ़ाई जारी रहेगी। कोरोना के कारण लंबे समय से स्कूलों के बंद रहने के कारण बच्चों की छुट्टी हुई पढ़ाई तथा उनमें हुए लर्निंग लॉस की क्षतिपूर्ति के लिए यह निर्णय लिया है। झारखंड शैक्षणिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद ने इस संबंध में सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों तथा जिला अधीक्षकों को निर्देश जारी कर दिए हैं।
झारखंड के शिक्षकों के वेतन के लिए 700 करोड़। झारखंड के मुख्यमंत्री hemant Soren ने मुख्यमंत्री विशेष छात्रवृत्ति योजना के लिए 10 करोड़ रुपए के प्रस्ताव पर स्वीकृति प्रदान कर दी है। वहीं उत्क्रमित उच्च विद्यालयों के शिक्षकों तथा कर्मियों के वेतन के लिए सात सौ रुपये के विभागीय प्रस्ताव को मंजूरी प्रदान की है। मुख्यमंत्री विशेष छात्रवृत्ति योजना के तहत स्वीकृत राशि से सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले कक्षा एक से चार के प्रत्येक बच्चों को दस माह के लिए पाँच सौ रुपये, कक्षा पाँच से छः के प्रत्येक बच्चों को एक हज़ार रुपये तथा कक्षा सात से आठ के प्रत्येक बच्चों को पंद्रह सौ रुपये छात्रवृत्ति के रूप में मिलेगी। नक्सल अभियान में लगे झारखंड के पुलिसकर्मियों के लिए अच्छी खबर। झारखंड में नक्सलियों के खिलाफ अभियान में लगे जवानों पदाधिकारियों का 48 लाख रुपए का बीमा होगा। बता दें, राज्य में इस अभियान में झारखंड पुलिस व केंद्रीय अर्धसैनिक बल के पचासी हजार चार सौ आठ जवान पदाधिकारी शामिल हैं। बीमा सबका होगा, जिसके प्रीमियम का भुगतान एक हज़ार रुपये प्रति जवान पदाधिकारी की दर से पुलिस मुख्यालय करेगा। बता दें, इसके लिए बीमा कंपनी को 31 मई तक टेंडर भरने संबंधी सूचना जारी की गई है। बिना अनुमति के विवाह का आयोजन करने वालों पर कार्रवाई शुरू। रांची जिला प्रशासन और रांची पुलिस ने बिना अनुमति के विवाह समारोह का आयोजन करने वालों पर कार्रवाई शुरू कर दी है। इसके तहत बड़गाई अंचल निरीक्षक ने बिना अनुमति के विवाह समारोह का आयोजन करने पर गीतांजलि बैंक्वेट हॉल के संचालक विनोद गोप के अलावा दीनानाथ और प्रमोद कुमार सिंह के खिलाफ लॉकडाउन की गाइडलाइन का उल्लंघन करने की प्राथमिकी दर्ज कराई है। संक्रमण के थर्ड वेव के लिए मेडिकल सुविधाओं को बेहतर बनाने का निर्देश। रांची के उपायुक्त छवि रंजन ने सोमवार को ग्रामीण क्षेत्रों में कोरोना के रोकथाम के लिए कार्य योजना पर बैठक आयोजित की। कोरोना के रोकथाम के लिए पंचायत स्तर से काम होगा। उपायुक्त ने पंचायत स्तर पर दो टीम बनाए जाने के निर्देश दिया है। पहली टीम घर घर जाकर स्क्रीनिंग करेगी। किसी व्यक्ति में लक्षण पाए जाने पर या घर पर किसी को जरूरत होने पर स्क्रीनिंग के पश्चात टेस्टिंग करेगी। टेस्टिंग कार्य के लिए सारे एएनएम की ट्रेनिंग हो चुकी है। बता दें, बैठक के दौरान उपायुक्त ने पंचायतवार टीम तैयार करने का निर्देश दिया। रांची में पंचायत स्तर पर कोविड टास्क फोर्स बनाने का निर्देश। रांची के उपायुक्त छवि रंजन ने कहा कि पिछले डेढ़ महीने में आपके दिन रात का काम का असर धरातल पर दिखने लगा है। व्यवस्था बेहतर हो रही है और जिला में स्थिति पटरी पर लौटती दिख रही है, लेकिन ये समय अति महत्वपूर्ण है। हमें अब और ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है ताकि कोरोना की रफ्तार पर लगाम लगाया जा सके। उपायुक्त सोमवार को कोरोना नियंत्रण के लिए गठित विभिन्न कोषांगों की समीक्षा बैठक के दौरान पदाधिकारियों को संबोधित कर रहे थे।
मुख्यमंत्री विशेष छात्रवृत्ति के लिए 10 करोड़ के प्रस्ताव को स्वीकृति। मुख्यमंत्री hemant Soren ने सोमवार को वित्तीय वर्ष 2021-22 में मुख्यमंत्री विशेष छात्रवृत्ति योजना के लिए 10 करोड़ रुपए के स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के प्रस्ताव को स्वीकृति दे दी है। गौरतलब है कि वित्तीय वर्ष 2020-21 से राज्य सरकार द्वारा मुख्यमंत्री विशेष छात्रवृत्ति योजना आरंभ की गई है, जो सिर्फ उन छात्र छात्राओं को आच्छादित करती है जिन्हें वर्तमान में मौजूद किसी भी अन्य योजना से किसी भी प्रकार की छात्रवृत्ति नहीं मिलती है। सरकारी स्कूलों में नहीं होगी गर्मी की छुट्टी। कोरोना संक्रमण के मामलों को देखते हुए झारखंड के सरकारी स्कूलों में पढ़ रहे बच्चों को इस बार भी गर्मी की छुट्टी नहीं मिलेगी। बता दें, झारखंड शैक्षणिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद ने इस संबंध में सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों तथा जिला शिक्षा अधीक्षक को निर्देश जारी कर दिए हैं। आदेश में कहा गया है कि ग्रीष्मावकाश में भी ऑनलाइन पढ़ाई जारी रहेगी। कोरोना के कारण लंबे समय से स्कूलों के बंद रहने के कारण बच्चों की छुट्टी हुई पढ़ाई तथा उसमें हुई लर्निंग लॉस की क्षतिपूर्ति के लिए यह निर्णय लिया गया है। झारखंड के पेयजल एवं स्वच्छता मंत्री मिथिलेश कुमार ठाकुर की अध्यक्षता में सोमवार को कोविड नाइन्टीन महामारी एवं विकास कार्यों को लेकर समीक्षा बैठक आयोजित की गई। समाहरणालय के सभा कक्ष में आयोजित बैठक में मंत्री ने डीसी और एसपी की उपस्थिति में सिविल सर्जन गढ़वा, सभी अनुमंडल पदाधिकारी, सभी प्रखंड विकास पदाधिकारी, अंचलाधिकारी आदि से ऑनलाइन बैठक की।